है ऐलो लो केसी है आप सब अब मैंन अब्वाद करता हूंग यह बोलत अच्छा हों गना पुछिए टिर्भूज के तीनों कोनों का योग क्या होता है तरह कहेंगें घिरेंगें तिर्बूज के तीनों कोणों मतलब इंटरनल एंगल की बात हो रही है लेकिन यदि मैं आपसे पूछूँ तो इससे साबित कैसे करेंगे तो आप क्या कहेंगे तो दोस्तों हम इस वीडियो में यह जानने वाले हैं कि तिर्बूज के तीनों कोणों का योग 180 डिगड़ी होता है इस पर साबित कैसे करेंगे हम लोग इसको करने वाले हैं आगमन विदी से मतलब यह कैसे 180 डिगड़ी होता है सबसे अंत में हम लोग निकालेंगे तो वीडियो में अंत तक बने रहीएगा कि देखी इसको कैसे करेंगे तो सबसे पहला इस्ठेप मारा होगा कि अलग का तीन तिर्बूज हम लोग बनाएंगे तीन तिर्बूज बना द thin यह तैन अब क्या करेंगे चांदपर कर कार होता है कमपास में तो उस परकार से क्या करेंगे सभी कोनों को माप लेंगे उसका मान रख लेंगे यहां रखेंगे तो ज almost इसे 모습 का सभी थाइसका नापा तो 56 डिगरी निकला इसका घंव 24 डिगरी निकला त्रीफ टीर बनाईगी तर में हैंगे क्या एंग तर तरब डखंगे त्रव एक तरफ रखेंगे त्रवाद कितना था साथ डिए बिगदेंगे उसको त्रीज तीन में 148 डिगडिया उसी प्रकार से कौन भी लेंगे, कौन भी तिर्भूज एक में 56 डिगरी था, तिर्भूज दो में 46 डिगरी था, तिर्भूज तीन में 25 डिगरी था, उसी प्रकार से, कौन सी जो था, तिर्भूज एक में 64 डिगरी था, तिर्भूज दो में 44 डिगरी था, तिर्भूज तीन में 37 डिगरी थ तो दोस्तों आप कितने भी तिर्बूज बना लीजिए सभी कोणों को जोड़ेंगे ना तो यह स्वेंग सीध कंसेप्ट है उसका मान 180 होगा तो ऐसा करने वाद हम लोग यह जनरलाइज कर सकते हैं इसको कि तिर्बूज के तीनों कोणों का योग क्या होता है 180 डिग्री होता है और दोस्तों यही तो साबित करना था ना तो कैसा लगा वीडियो चली आगे बढ़ते हैं इसमें इसी अधार पर हम लोग क्या कर सकत हैं चत्रभूज को हम साबित कर सकते हैं तो चत्रभूज मनें समा ऑफ इंटरनल एंगल सबूफे क्वाड़ी लेटर मतलब चत्रभूज होते हैं बिलकूल इसी तरह से करेंगे यहाँ पर क्या करना है हम लोग चत्रभूज बना लेंगे चार तरह के उसमें चारो कोनों का हम लोग परकार से माप लेंगे, माप करके उसका मान रग लेंगे, फिर यहां क्या करेंगे, यहां पर तीन बनाये था, तो एक और लाइन बना देंगे, यहां A, B, C, और यहां D आजाएगा, यहां चत्रबुज 1, चतरबूज 2, चतरबूज 3 होगा और यहां पर 4 कोनों का मान हम लोग लिखेंगे फिर यहां कर देंगे कौन 1, पलस कौन B, पलस कौन C, पलस कौन D, और सब को जोड़ेंगे न दोस्तों, तो वहां पर 360 डिगरी आएगा, यहां भी 360 यहां भी 360 हैगा यहां भी 360 हैगा, तो हम लोग कर सकते हैं कि चतरबूज के 4 कोणों का यूब कितना होगा, 360 डिगरी और यह तो साबित करना था न, तो इस तरह से हम चतरबूज का भी साबित कर सकते हैं, तो वीडियो कैसा रहे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद.